नमस्कार साथियों, जैसा कि मैं रोज़ाना एक स्टोरी अपने इस चैनल पे डालता हूँ जो कि पॉजिटिव होती है, जो कि प्रेरणादायक होती है और जिससे कि हमें बहुत कुछ सीखने को मिलता है लाइफ में। आज मैं उसी कड़ी में ये स्टोरी डाल रहा हूँ और मैं आपसे ये गुजारिश करूँगा कि अगर आपने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मैं फालतू बकवास नहीं करता हूँ। मुझे सिर्फ और सिर्फ कुछ अच्छी, कुछ पॉजिटिव और कुछ इन्फॉर्मेटिव वीडियो बनाने का ही शौक़ है और जो शौक़ है उसे मैं पूरा करता हूँ और आप सब लोगों के साथ शेयर भी करता हूँ। तो आज का जो स्टोरी है वो बिल्कुल ही अलग है, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और चलिए मैं अब स्टार्ट करता हूँ। आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि उनतीस साल की आकांक्षा गुप्ता, वो एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर है आकांक्षा गुप्ता, और ख़ुद की सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट कंपनी भी चलाती हैं। हाल ही में वो एक दोस्त की शादी में गई और दोस्त की शादी में वहाँ होने वाले खाने को देख करके, मतलब जो खाना था वो काफ़ी वेस्ट हो रहा था, तो उसको देख करके उन्हें कुछ अलग करने का आइडिया आया। उनके मन में ऐसा लगा कि ये खाना इतना वेस्ट हो रहा है, अगर ये खाना ज़रूर ज़रूरतमंदों के पास पहुँच जाए तो बहुत कुछ हो सकता है, क्योंकि हमारे देश में शादी ब्याह या जो भी फंक्शन होता है उसमें खाना बहुत वेस्ट होता है। तो आकांक्षा बताती है कि वो 2018 में एक करीबी दोस्त की शादी में गई थी। वहाँ सभी दोस्तों ने प्रोग्राम अटेंड किया। रिसेप्शन के बाद मैंने देखा कि फंक्शन में बड़ी मात्रा में खाना बचा हुआ है। वो खाना इतना था कि एक हज़ार से ज़्यादा लोगों का पेट भर सकता था। तब मैंने अपने दोस्तों के साथ मिलकर ज़रूरतमंद लोगों तक वो खाना पहुंचाया और इस तरह मुझे कुछ करने का दिमाग में आइडिया आया और ज़रूरतमंदों की मदद के लिए इंदौर इंदौर के रहने वाली है आकांक्षा और उनके भाई, इन दोनों ने मिल करके एक मोबाइल एप्लीकेशन बनाया जिसका नाम है दान पत्र। <clears throat> इस ऐप को आप जब खोलेंगे तो ऐप की मदद से आप इन्हें कांटेक्ट करके आप अपने घर के पुराने कपड़े, खिलौने, किताबें, जूते, बर्तन, इलेक्ट्रॉनिक सामान, फर्नीचर, कोई भी ऐसा सामान है जो कि ज़रूरतमंद परिवारों तक पहुंचा दिया जाता है इस ऐप के माध्यम से। और ये इस तरीके की पहल जो थी वो बहुत बड़ी पहल थी आकांक्षा की तरफ से, और धीरे-धीरे इसमें बहुत लोग जुड़ते गए। चूँकि आकांक्षा सॉफ्टवेयर इंजीनियर है तो उनके लिए ऐप डिज़ाइन करना बहुत ही आसान था और उन्होंने ऐसा ऐप तैयार कर लिया जिससे, जिसके ज़रिए लोग शादी पार्टी में जो खाना जो बच जाता था उसे ज़रूरतमंद लोगों तक पहुंचाया जा सके।
ऐप पर कई लोगों के रिक्वेस्ट आने लगी कुछ दिनों के बाद, जिसके बाद आकांक्षा और उनके दोस्त इसे लोगों तक पहुंचाने भी लगे। यानी कि ये धीरे धीरे पॉपुलर होने लगा और लोगों ने ये काफ़ी काम को सराहा और लोगों को ये अच्छा लगा कि आकांक्षा ने इस तरीके की ऐप बनाया जो कि खाना हम बर्बाद होता है, फेंक देते हैं शादी ब्याह में, वो खाना अब ज़रूरतमंद लोगों तक पहुंचने लगा। परंतु बात यही नहीं रुकी, धीरे धीरे इसमें कई परेशानियों का भी सामना करना पड़ा। वो बताती हैं कि हम पूरी कोशिश कोशिश करते थे कि लोगों तक खाना जो है वो समय पे पहुंच जाए, परंतु आपको पता ही है कि खाना अगर समय पे नहीं पहुंचता है तो वो खाना ख़राब भी होता है। लेकिन कई बार ऐसा हुआ कि खाना धीरे धीरे ख़राब होने लगा, इसलिए इन्होंने अपने ऐप पर अपडेट कर इसमें ड्राई फ्रूट मटेरियल के साथ कई चीज़ें और शामिल कर ली, जिसमें कपड़े थे, जूते थे, किताबें थे और ये सारी चीज़ें शामिल कर लिया, जिससे लोगों तक पहुंचाने लगी और लोगों ने वहाँ पे उस ऐप के माध्यम से देना भी चालू किया और इन्होंने ज़रूरतमंद लोगों तक ये चीज़ें पहुंचाने भी लगी। और इस काम में उनके भाई जो हैं यश गुप्ता, उन्होंने भी साथ देना शुरू कर दिया। और 19 साल के यश गुप्ता, सिर्फ 19 साल के हैं, सोचिए अगर कुछ करने की इच्छा हो तो हम बहुत कुछ कर सकते हैं। सिर्फ 19 साल का यश गुप्ता दान पात्र, यश गुप्ता बताते हैं कि दान पात्र एक फ्री ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है जिसे लोगों की ज़रूरत के हिसाब से डिज़ाइन किया गया है और अब इनके पास सात हज़ार वॉलेंटियर हैं जो जुड़ गए हैं इस ऐप में और जो यूज़र का रिक्वेस्ट मिलने पर एक हफ्ते के अंदर उनके घर जा कर के सामान कलेक्ट करते हैं और इस तरह दान पात्र और उनकी पूरी टीम काम करती है। आपसे लेकर के ज़रूरतमंद लोगों तक सामान पहुंचाना और एरिया के हिसाब से वॉलेंटियर फील्ड से सामान कलेक्ट करते हैं। पूरी टीम अब बन गई है और पूरी टीम काम कर रही है और ऐप पर लोगों के रिक्वेस्ट मिलने पर वॉलेंटियर जो है वो लोकेशन पर जाते हैं और हर लोकेशन पे एरिया है, फिर सामान को सेंटर पे लाया जाता है, उसे रिसाइकिल किया जाता है, ख़राब या इस्तेमाल न किए जाने वाले सामान को हटा दिया जाता है और कैटेगरी के हिसाब से सभी सामानों को रखा जाता है और उसके बाद सामान को ज़रूरत के हिसाब से लोगों के बीच बांट दिया जाता है। फिर सामान का वीडियो दान पत्र के सोशल मीडिया पेज पर जाके अपलोड कर दिया जाता है ताकि ये पता चल सके कि अगर आपने कुछ सामान दिया है तो वो ज़रूरतमंद लोगों तक सामान को पहुंचा दिया गया है। अब तक सात हज़ार वॉलेंटियर ग्यारह लाख लोगों की मदद कर चुके हैं इस ऐप के माध्यम से। यस फिलहाल इंजीनियरिंग की पढ़ाई कर रहे हैं।
वो बताते हैं कि हमारे साथ इस नेक काम को करने के लिए कई लोग लगातार जुड़ रहे हैं। हमने चार साल पहले इस मुहिम की शुरुआत की थी और अब तक हमारे साथ सात हज़ार से ज़्यादा लोग जुड़ चुके हैं। इसमें स्टूडेंट्स हैं, प्रोफेशनल इंजीनियर हैं, डॉक्टर हैं, टीचर हैं, कई अलग अलग फील्ड के लोग इस काम में जुड़ चुके हैं। और आकांक्षा और यश ने वॉलंटियर को पंद्रह व्हाट्सएप ग्रुप के ज़रिए जोड़ रखा है ताकि आपस में कम्युनिकेशन बना रहे। और अब तक ग्यारह लाख लोगों से, ग्यारह लाख से भी ज़्यादा लोगों तक ये मदद पहुंच चुकी है। बहुत ही बड़ी बात है कि किस प्रकार से एक छोटी सी शुरुआत हुई और कितनी बड़ी मददगार साबित हो गई। ग्यारह लाख लोगों तक आकांक्षा और यश गुप्ता ने, उनकी पूरी टीम ने मदद पहुंचाई है। और आकांक्षा ये भी बताती हैं कि हमारी वॉलंटियर्स की टीम फ़िलहाल इंदौर और इसके 80 किलोमीटर के दायरे में काम करती है। मध्य प्रदेश के कई शहरों में भी, कई और शहरों में भी टीम बनाई गई है। इसके अलावा देश विदेश से भी लोग मदद के लिए आगे आ रहे हैं। दान पत्र एक की एक पॉलिसी है, जो दान पत्र ऐप है उनकी एक पॉलिसी है कि हम कभी भी डोनेशन में किसी से पैसे नहीं लेते हैं। अगर आप दूर कहीं हैं जहां से हमारी टीम सामान नहीं ला सकती है तो आप किसी लोकल शॉप या वेंडर से सामान ऑर्डर कर दें। हाँ, इससे हमें कैश लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, लेकिन लोगों तक मदद ज़रूर पहुंच जा पहुंच जाएगी। और अंत में एक चीज़ और है कि पिछली दिवाली जो बीती है उसमें दान पत्र की टीम ने एक ही दिन में करीब ढाई लाख ज़रूरतमंद परिवारों तक कपड़े, किताबें, राशन, बच्चों के लिए खिलौने, अन्य सामान पहुंचाया। एक ही दिन में ढाई लाख लोगों तक, वो भी दिवाली के दिन। और इस बेहतरीन काम के लिए दान पत्र का नाम एक्सक्लूसिव world record में दर्ज हुआ है। काफ़ी बड़ी बात है कि world record में ये नाम दर्ज हो गया और दो भाई बहनों की ये प्रेरणा की कहानी आज एक मील का पत्थर साबित हुआ। और मेरी तरफ से इन्हें बहुत ही शुभकामनाएं हैं कि आप ऐसे ही समाज की सेवा करते रहें और ज़रूरतमंदों तक ऐसे ही सामान पहुंचाते रहें, ताकि एक ऐसा नेक काम है कि जिससे कि ये पता चलता है कि अगर इंसान कुछ करने की ठान ले तो कुछ भी कठिन नहीं है। आप लगातार मन में अगर ऐसा सोचते हैं कि कुछ करना है तो मैं इतना ज़रूर जानता हूँ कि सफलता ज़रूर आपको मिलेगी और सफलता जिस दिन कदम चूमती है उस दिन तो खुशी का अलग ही आलम होता है। तो चलिए मैं आज की कहानी को यहीं समाप्त करता हूँ। अगर आपको ये स्टोरी अच्छा लगता हो तो आप ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।